Hello viewers, Bhanvi YouTube channel पे आपका स्वागत है। मैं आपका होस्ट निखिल कुमार, जहां पर आपको bank Nifty, Nifty, mid cap Nifty और फिन निफ्टी बिल्कुल आसान शब्दों में एनालिसिस करके मेरे द्वारा दिया जाता है। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस।
तो आज हम लोग सीखेंगे बेसिक ऑफ कैंडलस्टिक। कैंडलस्टिक क्या होता है, क्योंकि इसी पे फॉर्म होंगे आपके कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। आपके बेसिक टू एडवांस मैं एक प्लेलिस्ट लेकर आया हूँ जिसमें आपको हर एक चीज़ बेसिक से लेकर एडवांस तक टॉपिक्स वाइज मैं वो अपलोड करूँगा वीडियो। तो आज पहला टॉपिक है हमारा बेसिक ऑफ कैंडलस्टिक, जिसमें कवर करेंगे हम लोग आज O H L C, bearish candle, bearish market, bullish market और बुलिश कैंडल क्या होता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और पेन पेपर ले लीजिएगा और राइट डाउन कीजिएगा, जिससे एक नोट्स आप बनाएंगे तो आगे आप उस चीज़ को बार बार आप देख सकते हैं, वीडियो को भी देख सकते हैं बार बार, और नोट्स बना लेंगे तो कभी भी आप अपने नोट्स को खोलकर देख सकते हैं। तो नोट्स जरूर बनाइएगा। ये बेसिक ऑफ candlesticks जो है ये आज हमारा टॉपिक है और इसे स्टार्ट करेंगे। Bullish market, bullish market, bull मतलब बैल और बियर मतलब भालू, ठीक है। भालू हमेशा क्या करता है, वो मार्केट को गिराता है, और बैल क्या करता है, मार्केट को हमेशा चढ़ाता है। बैल क्या करता है, देखो अगर सींग से ऐसे सींग से उठाकर ऐसे करके फेंकेगा तो कहाँ जाओगे, ऊपर जाओगे। ऊपर ऐसे इस तरह से सींग से जब सींग लगाकर बैल ऐसे ऊपर कर देता है तो कहाँ जाते हैं लोग, ऊपर जाते हैं। तो इसी तरह से मार्केट को क्या करता है बैल, ऐसे उछाल देता है। तो इसका मतलब हो गया कि मार्केट जो है बुलिश है, ये बुलिश मार्केट है। और ये हो गया बियरिश मार्केट। बियरिश मार्केट मतलब कि मार्केट जो है वो नीचे की तरफ जा रहा है। तो ये चीज़ हमने सीखा कि बुलिश मार्केट किस तरह से होता है, ऊपर की तरफ बुलिश मार्केट होता है, और नीचे की तरफ क्या होता है, नीचे अगर मार्केट जा रहा है, इस तरह से नीचे जा रहा है मार्केट, तो ये हो गया हमारा बियरिश मार्केट, ठीक है। बुलिश मार्केट में इस तरह से मार्केट जो है ऊपर जाएगा, इस तरह से। कभी भी आगे मैं बताऊंगा मार्केट किस तरह से ऊपर और नीचे जाता है। तो कैंडल स्टिक का ये यहाँ पे मैंने डेफिनेशन डाल दिया, what is what is candle stick. तो सारी चीजें इसमें मैंने दे दिया है, इसको आप राइट डाउन कर लीजिएगा और इसको पढ़ते रहिएगा, जिससे आपको सारी चीजें जानकारी हो जाएगी। बियरिश कैंडल और बुलिश कैंडल सीखेंगे। बियरिश कैंडल और बुलिश कैंडल, पहले कैंडल सीख लेते हैं, फिर मार्केट के बारे में अगले जो स्लाइड है उसमें मैं आगे दिखाऊंगा। अब यहाँ पे क्या, थोड़ा सा मैं इसे इरेज कर लेता हूँ ताकि सारी चीजें क्लियर समझ में आएंगी आपको। ये इरेज कर दे रहा हूँ मैं। और यहाँ पे क्या है, बियरिश बियरिश कैंडल स्टिक, ये क्या है, एक कैंडल है, ये कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, ये एक कैंडल बना है, ये कैंडल इस तरह से बना है। तो बना कैसे है ये कैंडल, तो सबसे पहले देखेंगे कि कभी भी बियरिश कैंडल कैंडल किस तरह से बनता है। कैंडल आपने देखा होगा जो आप घर में जलाते होंगे, इस तरह का कैंडल होता है और ये इसकी बाती होती है, ये यहाँ पे हम लोग जो है इसको जलाते हैं, है ना। तो ये कैंडल इस तरह से भी फॉर्म होता है इसमें, और इधर दोनों तरफ से इसका बाती हो जाता है कभी कभी, है ना। कभी कभी बाती बहुत बड़ा होता है और जो है इसका जो मोम का होता है वो छोटा होता है। तो ये आगे सारी चीज सीखने की चीजें। तो ये अभी हम लोग जो देख रहे हैं वो किस तरह का बना हुआ है, वो इस तरह का बना हुआ है, इस तरह का बना हुआ है ये, है ना। इस तरह का ये मोम हो गया, इतना ये पूरा सारा सा मोम हो गया और ये बाती है इसकी। तो अब इसमें क्या कह रहा है, कभी भी बियरिश कैंडल जो होगा, जो भालू कैंडल, जो रेड कलर का कैंडल होगा, जो फॉर्म होगा जब आप मार्केट में आप देखेंगे तो फॉर्म कैसे, तो खुलता कहाँ है, वो ऐसे खुलता है। पहले इसको इरेज कर देता हूँ।
वो खुलेगा ऊपर की साइड में, ऐसे ओपन होता है, क्योंकि कहीं भी मार्केट में कोई भी चीज़ अगर हो रहा है तो किसी की ओपनिंग और क्लोजिंग प्राइस होता है। तो यहाँ से जैसे मैं यहाँ खुला, फिर उसके बाद क्या मैंने बताया कि बियर, बियर मतलब यहाँ पे ऊपर ओपन ऊपर खुल रहा है और वो क्या करेगा, नीचे मार्केट को पुश करेगा, नीचे मार्केट को ढकेलेगा, तो वो नीचे मार्केट धीरे धीरे नीचे आएगा। तो वो क्या होता है कि इस तरह से ढकेलेगा और वो नीचे मार्केट जाएगा। जैसे आपने देखा यहाँ पे क्या है, पचास रुपए के प्राइस पे ओपन हुआ और ये इसको ढकेला और नीचे गया, यहाँ तक ढकेलते हुए नीचे जा रहा है, धक्का दे रहा है, नीचे प्रेस कर रहा है, पुश कर रहा है और ये नीचे जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है और उसके बाद यहाँ तक लेकर गया है, इसको पैंतीस रुपये तक लेकर चला गया है। मगर फिर उसके बाद क्या होता है कि बैल आते हैं, यहाँ से बैल भी अपना जोर लगाते हैं, बैल जोर लगाते हैं और इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं, ऐसे ऐसे करके धक्का देकर, और यहाँ पे ऐसे इस तरह से इतना धक्का देते हैं, मगर बैल इतना मजबूत नहीं होते हैं यहाँ पे कि इसको पूरा ऊपर ले जाकर यहाँ बंद कर दे। तो यहाँ पे जो है वो बंद हो गया, यहाँ पे जो है कैंडल बंद हो गया और यहाँ पे कैंडल जो है क्लोज हो गया, ठीक है। तो ये इसकी ओपनिंग प्राइस हुआ। ओपनिंग प्राइस क्या हुआ इसका, पचास रुपए का ओपनिंग प्राइस है और क्लोजिंग प्राइस क्या हुआ, फोर्टी। मगर इसने लो कितने का लगाया, लो लगाया इसने पैंतीस का, ठीक है, और हाई कितने का लगाया, पचास का, ठीक है। कहने का मतलब है जो मार्केट पे जब ये कैंडल ओपन हुआ तो पहले क्या किया, ये पहले ये ऊपर गया, ऊपर गया तो ऊपर गया जो बुल है वो ऊपर लेकर गया, मगर फिर उसके बाद जो बियर है वो बियर इसको नीचे लेकर गया और नीचे कहाँ तक लेकर चले गए, पैंतीस रुपये तक लेकर चले गए, पैंतीस तक लेकर आए, ये देखो पैंतीस तक लेकर आए, मगर बुल फिर अपना ताकत लगाते हैं और इसको कहाँ तक लेकर आते हैं, चालीस पे लाकर बंद कर देते हैं। तो मार्केट में ये क्या हुआ, ये टोटल मैं इसको इरेज कर देता हूँ ताकि पूरा क्लियर समझ में आएगा। ये मैं सारी चीज़ें इसको हटा देता हूँ। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि क्या हो रहा है। यहाँ पे जो है अब ये पचास पे ओपन हुआ, पचास पे ओपन होने के बाद बैल जो बैल है, जो बुल्स हैं वो थोड़ा ताकत लगाए और मार्केट को जो है पचपन तक लेकर गए, मगर इतने स्ट्रांग नहीं थे, इतना ताकतवर नहीं थे ये ये बैल कि इसको एकदम ऊपर पचपन साठ सत्तर अस्सी तक ले जाते। तो उसके बाद बियर यहाँ से अपना जोर लगाए और इसको पैंतीस तक लेकर गए। पैंतीस तक ले जाने के बाद फिर इन दो है दोबारा से यहाँ से जो बुल्स हैं, जो बैल है वो अपना ताकत लगाए और इसको लाकर चालीस पे बंद कर दिए, ठीक है, क्लोज कर दिए। तो अभी हमें यहाँ पे क्या मिला, चार चीजें मिली। चार चीजें क्या क्या मिल गई हमें, देखो पहला चीज क्या था कि मार्केट का जो कैंडल था वो ओपन कितने पे हुआ, तो ओ मिल गया हमें open, O H L C, O H L C. आगे वाला जो हमारा जो स्लाइड है उसमें भी यही चीजें हैं। तो हम पहले ये, ये देख लेते हैं, हमारा ओपन हुआ फिफ्टी पे और हाई कितना लगाया, ये हाई लगाया पचपन का, और हमारा जो है लो कितना लगाया, पैंतीस का लो लगाया, और क्लोज कितने पे हो गया, ये क्लोज हो गया चालीस पे। तो हमें यहाँ पे क्या मिला, इतना दूर जो है मोम मिल गया। मोम मतलब ये बॉडी, इसको बॉडी बोलते हैं, ये बॉडी हो गया, और इसे बाती बोलते हैं, बाती या मतलब विक्स बोलते हैं हम लोग, है ना, विक्स। और अगर एक ठेठ हिंदी भाषा में बोले तो इसको बोलते हैं बाती, जहाँ पे हम लोग इसको जलाते हैं और जिसे रोशनी होता है, है ना। तो इस तरह से विक्स मिलेगा, छुटेगा विक्स, ये नीचे और ऊपर। तो ये जितना भी जो लाल कलर का है ये बॉडी हो गया, है ना। सेम इसी में भी है कि इतना तो जो है वो बॉडी है, ये बुलिश कैंडल है। बुलिश कैंडल का जब जब ओपन होता है वो ओपन नीचे होता है, ओपन नीचे होने के बाद वो जो बियर्स हैं वो क्या करते हैं, अपना ताकत लगाते हैं और ताकत लगाने के बाद उसको नीचे लेके जाते हैं। तो ये लो कितना पचास को ओपन हुआ, लो कितने का लगा, पैंतीस पैंतालीस का, पैंतालीस का लो लगाने के बाद जो है बैल इतने मजबूत थे कि इसको ऊपर ले जाकर और हाइक लगाए हैं, ये हाई लगाए हैं पैंसठ का, और उसके बाद जो है यहाँ पे थोड़ा सा ताकत किसने लगाया, ये भालू ने लगाया, भालू ताकत लगाने के बाद इसको नीचे ले आया, तो जो है ये साठ पे बंद हुआ, पचास पे खुला और साठ पे ये बंद हो गया। इसका मतलब क्या हुआ कि प्राइस जो है बढ़ा। यहाँ क्या हो रहा था, प्राइस जो है घट रहा है, प्राइस जो है पचास पे खुला था और बंद हुआ चालीस पे, और यहाँ पे क्या हो रहा है, पचास पे खुला और बंद हुआ चालीस पे। यहाँ पे क्या हुआ कि पचास पे खुला है और साठ पे बंद हुआ है, मतलब कि प्राइस ऊपर जा रहा है, है ना। तो ये हमें क्या हुआ यहाँ पे, ये बुलिश कैंडल का फॉर्मेशन पता चल गया कि बुलिश कैंडल कैसे बनता है, और ये बेयरिश कैंडल का फॉर्मेशन हमें पता चल गया कि बेयरिश कैंडल कैसे बनता है, कहाँ खुलता है, क्या होता है। इसी को ओ एच एल सी बोलते हैं। अगला स्लाइड पे मैं उसको पढ़ाऊंगा, पहले इसको पूरा इरेज कर देता हूँ ताकि अगले स्लाइड पे ये चीजें ना दिखें, ये सारी चीज क्लियर करते रहूँ मैं, ठीक है।
कुछ अगर डाउट्स होगा तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई करूंगा। और साथ ही जो है वो नंबर भी मैं जो है व्हाट्सअप ग्रुप में भी, जो टेलीग्राम ग्रुप में जो जुड़े हुए हैं उनको भी मैं सारी चीज़ें बता दूंगा। अगर वो जो है कोई क्वेश्चन मन में डाउट वगैरह होगा तो वो क्लियर कर देंगे। अब ये देखो O H L C of candle, O H L C of candle, पहले तो ये समझते हैं, ये चार्ट को समझते हैं। कभी भी, अभी भी मैंने बताया मार्केट कभी भी ऐसे सीधा नहीं जाता, कभी भी कोई भी मार्केट इस तरह से सीधा नहीं जाता और कभी भी मार्केट ऐसे सीधा नीचे गिरता नहीं है। मार्केट जब भी जाएगा तो इस तरह से कभी नहीं गिरता और मार्केट चढ़ता भी है तो इस तरह से कभी नहीं चढ़ता। तो मार्केट जो है इस तरह से चढ़ेगा कभी भी, मार्केट ऊपर जाएगा तो इस तरह से ऊपर जाएगा और नीचे आएगा तो इस तरह से नीचे आएगा, इस तरह से नीचे आता है, है ना। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना है कि मार्केट एकदम फ्लैट कभी ऊपर नहीं चला जाता है कि एकदम सीधे मार्केट ओपन हुआ और ये मार्केट ऐसे चला गया और एकदम से ऐसे गिर गया, कभी नहीं होता ये मार्केट में। तो हमेशा क्या ध्यान रखना है कि मार्केट हमेशा जो है वो इस तरह से चलता है, इस तरह से चलेगा मार्केट, और सेम जब नीचे गिरता है तो इस तरह से गिरता है। इसमें हमें क्या मिलेगा, O H O H L C का फॉर्मेशन सारी चीज़ें देखने को मिलेगा। कैंडल कहाँ खुला, कहाँ बंद हुआ, हाई कितना लगाया, लो कितना लगाया, वो हमें देखने को मिलेगा। तो नेक्स्ट स्लाइड पर वो चीज़ देखेंगे हम लोग, है ना। अब इसमें क्या है, आप देखो यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, मार्केट जो है इस तरह से गया और एक रिट्रेसमेंट लिया, यहाँ पे क्या है नीचे आया मार्केट, नीचे आया। उसके बाद यहाँ पे क्या था कि बैल अपना पूरा जोर लगा रहे थे, जोर लगा रहे थे, और फिर उसके बाद क्या है भालू अपना जोर लगाया, भालू अपना जोर लगाया तो मार्केट को नीचे लेकर आया। फिर बैल जो है वो थोड़ा सा क्या कर रहे हैं, यहाँ से जो है वो ऊपर लेकर गए, फिर भालू अपना जोर लगाया तो नीचे लेकर गए, फिर बैल जो है अपना लगा रहे हैं जोर और यहाँ से जो है पुल कर रहे हैं, ताकत लगा रहे हैं, जो भी आप कहते हो वो कह लो कि यहाँ से ताकत लगा रहे हैं, पुल कर रहे हैं, जोर लगा रहे हैं, तो वो ऊपर लेकर गए। फिर अपना भालू अपना जोर लगा रहे हैं, पुल कर रहे हैं, पुल करके नीचे ढकेल रहे हैं, इसको ला रहे हैं नीचे, कुछ भी बोल के आप जो है आप जैसे भी समझना आप समझ लो कि क्या हो रहा है। ऊपर कर रहे हैं इसका मतलब ऊपर ढकेल रहे हैं, नीचे ला रहे हैं तो नीचे ढकेल रहे हैं इसको, तो ठीक है, ये चीजें हैं। और इसको इरेज करता हूँ। नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड पे देखते हैं क्या है। नेक्स्ट स्लाइड पे वही है O H L O H L C of candles जो मैंने पहले पढ़ा दिया, ये डेफिनेशन है, इसको लिख लीजिएगा, काफी काम देगा, है ना। O H L C stand of one, high, low and close, जो मैंने बताया, देखो ये हाई हो गया, ये क्लोज हो गया, ये ओपन है, ये लो है, बियरिश है, बुलिश कैंडल है ये, और ये बियरिश कैंडल है। तो ये आप मान लो कि रेड कलर का कैंडल जो है वो बियरिश है और ग्रीन कलर का जो कैंडल है वो बुलिश है, मतलब बैल है। बुलिश कैंडल हमेशा जो है वो नीचे खुलता है और ऊपर बंद होता है। प्राइस अगर पचास में खुला, पचपन पे भी बंद होता है तो वो क्या है कि हमारा बुलिश कैंडल है, ठीक है। और बियरिश क्या है कि अगर पचास पे खुला और चालीस पे बंद हुआ तो ये बियरिश कैंडल, मतलब प्राइस को नीचे लेकर गया। ये पचपन कर देता हूँ, पचास लिख दिया मैंने, तो ये ये चीजें हैं। तो ये हमेशा ध्यान रखना है कि बियरिश कैंडल ऊपर खुलता है और नीचे बंद होता है। और एक चीज और ध्यान देना है कि जब तक हम लोग जजमेंट नहीं करेंगे कि कौन सी कैंडल है तब तक, जब तक कि कैंडल क्लोज ना हो जाए। अब टाइम फ्रेम होता है, टाइम फ्रेम भी सीखना है तो टाइम फ्रेम का एक अलग वीडियो लेकर आऊंगा, कौन सी टाइम फ्रेम में कैसे क्या देखना है। जैसे मान के चलो ये मैं आपको वन मिनट के टाइम फ्रेम में बता रहा था, तो हर तरह का टाइम फ्रेम होता है जिसमें आपको आगे जो अगले टॉपिक्स आएंगे उसमें टाइम फ्रेम मैं एडजस्ट कर दूंगा, उसमें बताऊंगा मैं आपको कि टाइम फ्रेम कैसे देखते हैं। तो किसी भी टाइम फ्रेम में आप देख रहे हैं इसको, तो जब तक आपको उस टाइम फ्रेम क्लोज, जैसे पांच मिनट का हमने देखा तो पांच मिनट जब तक क्लोज नहीं कर देता है कैंडल तब तक हम नहीं मानेंगे कि कैंडल बियर है कि बुल्स है कि बियर है, नहीं हो जाता है तब तक हम नहीं मानेंगे। जब तक time frame one one minute का टाइम फ्रेम हो, दो मिनट का टाइम फ्रेम हो, थ्री मिनट का time frame, five minute, one hours, one month, जो भी टाइम फ्रेम में हम लोग जो कर रहे हैं तब तक हम उसे बियरिश या बुलिश नहीं मानेंगे जब तक कि वो क्लोज नहीं हो जाता है। क्लोज होने के बाद ये मानेंगे ये बुलिश है या बियरिश है, क्योंकि यहाँ मार्केट में क्या होता है विद इन अ सेकंड में सेकंड में वो उसका अपना फॉर्मेशन जो है वो चेंज कर देता है।
इस स्लाइड में हम लोग सीखेंगे कि बुलिश कैंडल और बियरिश कैंडल्स जो थे, मैंने पहले ही बता दिया ये क्या होता है। नीचे का जो ये होता है शैडो, इसको शैडो बोलते हैं, लो विक्स बोलते हैं, या शैडो लोअर विक्स, या फिर शैडो बोलते हैं, या बाती बोल लो आप, है ना। सबसे अच्छा है कि बाती जो है वो दिए की बाती मान लो, मोमबत्ती की बाती मान लो, जो बत्ती होता है वो बत्ती मान लो इसको। इसे इंग्लिश में जो बोलते हैं विक्स बोलते हैं, विक्स और शैडो, परछाई बोलते हैं इसको। तो ये परछाई हो गया, ये इसका परछाई है, ये इसका परछाई है। ओपन ऊपर हुआ, क्लोज नीचे, that is called a bearish candle. और ओपन जो है नीचे हो रहा है और ऊपर क्लोज हो रहा है, that is a bullish candle. तो ये था इस टॉपिक में कैंडल्स के बारे में सीखा, कब खुलता है कब बंद होता है, कहाँ बेरिश कैंडल कहाँ खुलता है कहाँ क्लोज होता है। इसमें हमने सीखा O H L C, O H L C मतलब होता है ओपन प्राइस, ठीक है, open price. O H L C का मतलब ओपन, हाई, लो और क्लोज। तो ये कैंडल्स का ओ एच एल सी है। इसमें आपको सारी चीजें दिख रही हैं। आगे जो टॉपिक आएगा वो बहुत जल्दी लेकर आऊंगा, क्योंकि मैं जल्दी से अब जल्द से जल्द आप लोगों को सिखाना चाहता हूँ। सारे टॉपिक जल्द से जल्द मैं अपलोड करूंगा। आज आप ओ एच कुछ भी डाउट्स होगा कमेंट कीजिएगा, मैं उसको क्लियर करूंगा। टेलीग्राम वाले जो लोग जुड़े हुए हैं, जो ग्रुप्स में जुड़े हुए हैं, जो कम्युनिटी में जुड़े हुए हैं, वो वहाँ पे अपना जो है वो अपना क्वेश्चन पुटअप कर सकते हैं, मैं उनको जवाब दूंगा। व्हाट्सएप पे भी आप जो है हमें जो है क्वेश्चन पुट कर सकते हैं, अगर इससे रिलेटेड या कहीं भी कंफ्यूजन हो रहा है, मैं बिल्कुल आपका जो है हेल्प करूंगा। तो चल में चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर बिल्कुल कीजिएगा। जो share market में जुड़कर सीख कर, जुड़ना और सीखना दोनों बहुत अलग चीज़ें हैं। तो जो जुड़कर सीख कर और ट्रेड करना चाहते हैं उनको बिल्कुल फॉरवर्ड कीजिएगा, शेयर कीजिएगा उनके साथ। मगर जो कॉल्स एंड टिप्स वाले हैं बिल्कुल उनको शेयर मत कीजिएगा, क्योंकि उनको सीखना ही नहीं है। मार्केट में सीखेगा वही सस्टेन करेगा, मार्केट में वही रुकेगा, वही पैसा कमाएगा। तो उनको शेयर कीजिए जो वाकई में सीखना चाहते हैं, ठीक है। Thank you.